बात करेंगे और एक बेहतरीन कंपनी की जिसमें ज़रूर आपको कुछ ना कुछ पैसे लगाने चाहिए और उसकी ग्रोथ स्टोरी में आपको भी एक हिस्सा लेना चाहिए। अगर देखें हम लोग तो इस कंपनी में आप ये देख सकते हैं कि इस मंथ में, मंथ ऑफ जुलाई में 31% अप साइड में रहा है। उसके बाद देखें मई में, तो ये मई में 47% था। और आप ये देख सकते हैं कि अगर पूरे क्वार्टर की बात करें तो क्वार्टर टू क्वार्टर बेसिस पे ये 59 से 59 रुपीज़ से जो प्राइस है आज वो 350 रुपीज़ पे ट्रेड कर रहा है। तो आप ये देख सकते हैं कि ऑलरेडी, ऑलरेडी कंपनी ने बहुत अच्छा, मतलब मैं ये कह सकता हूँ कि कंपनी ने 500% ऑलरेडी रिटर्न दे चुका है, दे चुकी है। उसके बाद अगर देखें ईएमएस की बात करें कि किस पे किस पे कंपनी ट्रेड कर रही है क्वार्टरली, हम लोग ने ये समझने की कोशिश की कि हर, हर टाइम फ्रेम पे कंपनी अप ट्रेंडिंग है, डेली और वीकली चार्ट्स पे। ये आप देख सकते हैं वीकली चार्ट्स पे कितना शानदार अपसाइड में ट्रेड कर रहा है। मंथली चार्ट्स पे देखें तो बहुत ही अपसाइड में ट्रेड कर रहा है। अब समझने की कोशिश करते हैं कंपनी के फंडामेंटल्स की। फंडामेंटल्स अगर देखें तो कंपनी 13,000 करोड़ की है। अगर पी देखें तो 17.4% का है, जो इंडस्ट्री पी है वो 50 का है। मतलब कंपेयर टू इंडस्ट्री पी 1/3 पे मिल रही है हमको। कंपनी ऑलमोस्ट Debt Free है, देखें तो डेप्ट टू इक्विटी रेशियो 0.12% है। कंपनी ने अपने डेप्ट को कंटिन्यू कम किया है, ईयर टू ईयर बेसिस पे कम किया है। आगे हम लोग समझने की कोशिश करेंगे। कंपनी की जो प्रमोटर होल्डिंग है वो टोटली जीरो है, मतलब एक कंपनी ये प्रोफेशनल्स मैनेज कंपनी है। और यहाँ पे देखें तो 57% का जो इक्विटी है वो एफ आई एस के पास है, मतलब एफ आई एस कितना भरोसा करते हैं इस कंपनी पे। आइए आगे समझते हैं। प्लेज होल्डिंग है वो टोटली जीरो है, प्रॉफिट ग्रोथ देख सकते हैं आप। अब हम आगे समझने की कोशिश करें तो कंपनी एक सप्लाई चेन सोल्यूशन देती है। कंपनी Debt Free है, कंपनी ने अपने डेप्ट को फ्री भी किया और कंपनी ने एक हाई डिविडेंड पे 36.85% का डिविडेंड दे रही है। सेल्स ग्रोथ लो रहा है लास्ट उसमें। यहाँ पे देखें तो जो इंडस्ट्री का पी है वो 45%, 183%, 57%, 12%, 6%, मगर यहाँ पे ये 17% के पी पे मिल रही है और कंपनी 13,000 करोड़ की कंपनी है। उसके बाद अगर हम लोग देखें तो जो सेल्स है वो सेल्स हम लोग देख सकते हैं, कंपेयर कर सकते हैं किस तरीके से सेल ग्रो हो रहा है। जून 2018 को हम लोग कंपेयर करें जो जून 2019 के साथ, तो यहाँ पे ये देख सकते हैं कि क्वार्टर टू क्वार्टर बेसिस पे क्या ग्रोथ हुआ है, 8.95%, यहाँ पे देखें तो 10% तो सेल्स है वो कंटिन्यू ग्रोथ के साथ हमको ग्रोथ देखने मिल रहा है क्वार्टर टू क्वार्टर बेसिस पे बिकॉज ऑफ कोविड नाइन्टीन। यहाँ पे आप देख सकते हैं 8.37% का फॉल था मार्च और जून के सेल्स में। उसके बाद हम लोग देखें ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन, जरूर ये देखने लायक है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन को किस तरीके से कंपनी ने इंक्रीज किया है मार्च 2021 में क्वार्टर टू क्वार्टर बेसिस पे, 2% का कांस्टेंट ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन है। इंटरेस्ट आप देख सकते हैं कि जो कंपनी पहले इंटरेस्ट 44 करोड़, 47 करोड़ और 60 करोड़ दे रही थी, अभी उसको कम करके 30 करोड़ कर दिया है। तो कंपनी ने अपने डेट को भरा है। नेट प्रॉफिट की बात करें तो नेट प्रॉफिट आप देख सकते हैं तीस, तीन सौ तीन करोड़ इस क्वार्टर में रिपोर्ट किया है। मतलब overall quarter to quarter basis पे कंपनी अपने प्रॉफिट को अच्छी तरीके से हर क्वार्टर टू क्वार्टर डबल करती जा रही है। जून 2020 के साथ हम लोग देख सकते हैं। उसके बाद हम लोग देखें सेल्स की बात, तो सेल्स आप देख सकते हैं किस तरीके से ग्रो हुआ है। कंटिन्यू कंपनी कम से कम कम से कम 10% का जो सेल्स ग्रोथ है उसने प्रॉपरली सस्टेन किया है। यहाँ पे चेक कर सकते हैं कि eight point eight point six zero percent और यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं मार्च 2017, मार्च 2018, यहाँ पे देखें तो ये ईयर टू ईयर बेसिस पे किस तरीके से सेल्स को सेल्स को ग्रो किया है। एक्सपेंसेस देखें तो मटेरियल एक्सपेंसेस सबसे ज़्यादा इनके हो जाते हैं जो एज अ कॉस्ट है। यहाँ पे देखें तो 95% मटेरियल एक्सपेंसेस है। जो एम्प्लॉय कॉस्ट है वो बहुत ही कम है, 2% है। कोविड में इन्होंने भी एम्प्लॉय कम किए हैं, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि एम्प्लॉय कॉस्ट 1% कर दिया है, मतलब 50% एम्प्लॉय यहाँ पे जा चुके हैं, कंपनी ने निकाल दिया है, ऐसा हम लोग कर सकते हैं, कह सकते हैं। इसमें दो रीज़न है कि कंपनी डायरेक्टली पूरी टेक्नोलॉजी पे शिफ्ट हो रही है तो एम्प्लॉय कम करती है, या बिकॉज ऑफ कोविड उन्होंने कम किया हो। यहाँ का नेट प्रॉफिट देखें तो 756 करोड़ का नेट प्रॉफिट रिपोर्ट किया है मार्च 2021 में, और कंपनी हर साल हर साल एक पाँच पाँच हज़ार पाँच सौ करोड़ का प्रॉफिट रिपोर्ट कर रही है। अगर यहाँ पे देखें तो कंपनी ने जो सी ए जी आर है 254% का है, और यहाँ पे अगर Share Capital देखें तो 79 करोड़ शेयर्स इशू थे, अभी वो 78 हो गए, मतलब कंपनी ने बायबैक किया है, जिसके वजह से इनका जो अर्निंग पर शेयर है वो काफ़ी बढ़ गया होगा। यहाँ पे हम लोग लाइबिलिटीज़ की बात करें तो लाइबिलिटीज़ बोरोविंग देख सकते हैं। बोरोविंग पहले ग्यारह सौ उनचास करोड़ की थी, फिर बाद में ये 2775 करोड़ की थी। कंपनी ने इसको मार्च 2021 में बहुत ही कम किया है, 616 करोड़ का सिर्फ कंपनी पे अभी कर्जा है। उसके बाद देखें तो कैश फ्रॉम ऑपरेटिंग में बहुत अच्छी और शानदार तरीके से ऑपरेटिंग एक्टिविटीज से कैश फ्लो को एक मतलब एक हेल्दी कैश फ्लो है, ये देख सकते हैं हम लोग, और नेट कैश फ्लो भी पॉजिटिव है, this is a good sign. उसके साथ अगर रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड देखें तो 20% का रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड है, ये भी अच्छा सिग्नेचर है। और डेटर डेज हैं वो पहले से कम किए हैं, पहले 50 दिन में कंपनियां कंपनी को पैसा मिलता था, अब ये 44 डेज में मिल रही है, तो ये भी एक अच्छी चीज़ है। इन्वेंट्री टर्नओवर देखें तो 16.37%, मतलब इन्वेंट्री टर्नओवर भी बढ़ी हुई है कंपनी की। एफ आई एस की Investment देखें तो एफ आई एस की जो Investment है वो किस तरीके से बढ़ी है हम लोग चेक कर सकते हैं। जो पहले 38% थी जून 2018 में, अब ये 42% हो गई है। और देख सकते हैं कि कौन-कौन सी कंपनी ने, कौन-कौन से एफ आई एस ने इसमें पैसे लगाए हैं, एक बड़े-बड़े दिग्गज एफ आई एस ने इसमें पैसे लगाए हुए हैं। उसके साथ ही डी आई एस की होल्डिंग देखें तो डी आई एस की होल्डिंग कंपेयर किया जाए, पहले ये जून 2018 में 6 की थी, सात, सात परसेंट थी, और अब, अब ये, अब ये बढ़ के, मतलब जो पहले ये 19% की थी, माफ़ करना, अब ये बढ़ के घट के 16% हो गई है। पब्लिक होल्डिंग देखें तो पब्लिक होल्डिंग पहले 43, 44 की थी, अब ये पब्लिक होल्डिंग 42 की है, थोड़ी सी कम हुई है। तो यहाँ पे देखें तो एफ आई एस ने अपनी होल्डिंग बढ़ाई हुई है। अगर हम लोग एन एस ई की साइट पे जाके देखें कि आज इसमें डिलीवरी क्या हुई, तो आप नाम देख सकते हैं कंपनी का, रेजिंगटन, यहाँ पे भी आप लोग नाम एक बार चेक कर सकते हैं।
Reddington India Ltd, तो यहाँ पे अगर हम लोग डिलीवरी देखें तो डिलीवरी आज जो आज के दिन 69% डिलीवरी उठी है, मतलब जितनी भी क्वांटिटी ट्रेड हुई थी उसमें से डिलीवरी है वो 69% डिलीवरी लेके गए हैं लोग घर पे। एक ये अच्छा संकेत है। अगर मैं आपको थोड़ा सा भी stock market के बारे में समझा पा रहे हैं, बता पा रहे हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें, कमेंट करें, इस वीडियो को अपने फ्रेंड और रिलेटिव के साथ भी शेयर करें कि वो भी ऐसे अच्छे स्टॉक्स अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकें अपने Financial advisor से एडवाइस लेने के बाद। नमस्कार, धन्यवाद।